फिरोजाबाद के थाना नारखी क्षेत्र का मामला है, जहां डीलर जगबीर सिंह लोगों को पिछले तीन महीने से राशन नहीं दे रहा है। लोग आते हैं तो वो उनको गाली गलौज करता है, अभद्र भाषा का प्रयोग करता है। जब हमारी मीडिया टीम पहुंची तो उन्होंने टीम के साथ भी अभद्र भाषा का प्रयोग किया। हमेशा दारू के नशे में धूत रहता है और लोगों को परेशान करता है, गंदी गंदी गालियां देता है। मौके पर पहुंचे फूड इंस्पेक्टर के बयान अनुसार डीलर बहुत ही डेंजर व्यक्ति है, जो समाज के लिए खतरा है। पूरी दबंगाई चल रही है। इंस्पेक्टर साहब ने बताया कि हम जांच पड़ताल कर रहे हैं और जल्द से जल्द कार्रवाई करेंगे। लोगों का कहना है कि डीलर बहुत ही गंदी गालियां देता है और अभद्र भाषा का प्रयोग करता है और साथ ही लोगों को प्रताड़ित करके भगा देता है। ऐसे व्यक्ति के खिलाफ कानून सख्त से सख्त कार्रवाई करे, ऐसे लोगों की आशंका जताई।
पहले आए थे तो उसके क्रम में एसडीएम साहब के साथ फाइल रखी हुई थी।
लेकिन उसका कुछ समाधान नहीं हुआ था उस टाइम।
ऐसा है कि उस समय जितनी शिकायत थी उसके क्रम में जो आरोप बनते थे वो उतनी जांच करके प्रस्तुत कर दिया था। इस बार लग रहा है कि वो उसने लोगों को ज़्यादा परेशान किया है और प्रॉपर तरीके से वितरण नहीं किया है, क्योंकि इस बार पोर्टेबिलिटी बंद थी।
लोग
पोर्टेबिलिटी में यानी जो लोग यहाँ के पहले से थे निवासी, वो कहीं और दुकान से ले लेते थे।
हम्म।
इस बार चूंकि शासन ने ऊपर से पोर्टेबिलिटी बंद कर रखी है, उन लोगों ने जो दूसरी दुकानों से ले लेते वर्तमान में इसी के पास गए तो इसने राशन देने से मना किया।
ओके।
अब ये तो देखिए, इन आरोपों, आरोप तो कोई भी किसी पे कुछ भी लगा सकता है, ये निराधार है।
फिरोजाबाद से रिहान अली की रिपोर्ट।